दोस्तों नमस्कार मैं आपका दोस्तों रेंद्र और आज हम आ गए हैं खुबसूरत लखनों के खुबसूरत उम्राव मौल में जो कि आज ही जनता के लिए खोला गया है चली आंदर देखते हैं क्या है खास आज अपको लेकर चला हैं अपने एक उसूरत लखनों के मैं भूले वे सुनाए है और बिल्कुल नए-nए मौल में जो कि आज ही जिसका इनबरेशन हुआ है और चलना इसके अंदर और भिखाते हैं कि क्या खास है किस मौल के अंदर देखेें सिग्योटी कि यहाँ पर किस तरी ववस्ता इस मौल के अंदर और हरा आदमी जो यहाँ पर आ रहा है और किस त कि आज इनागरेशन है इस मॉल का तो बहुत ही कुछूरती से इस मॉल को सजाया गया है आप अंदर लिए चलते हैं और देखें यहां पर इस मॉल में यह सेल्फी पॉइंट बनाया जिया है जहां पर लोग आकर के अपनी सेल्फी ले रहे हैं अब लिए चलते हैं मॉल के अंदर आपको अधी किस्ते के सजा हुआ है बहुत ही कूछूरत लग रहा है यह मॉल अब बिलकु नया महाल है और बिलकु नया महाल है किस मॉल के अंदर अब हम आगे हैं इस मॉल के फर्स फ्लोर पेट और बहुत ही खूसरत मॉल ही है और लगभग सारे ब्राण यहां पर इस समें मॉजूद हैं इस मॉल के अंदर पता ही क्या नाम है आपका तो मांशी जी कहां के रहने वाले हैं आपको यह बता ही है कि कैसा लग रहा है इस मॉल में हां करके बहुत ज्यादा अच्छा लगए बहुत कुशी हो रही कि ते निशादगंज के ग्लोग एक मॉल कि अधिय है तो फूपसूरती कैसी है इसके बहुत ज्यादा अच्छा है बहुत ज्यादा एफ्वीब और बिग्बजार का जैसे के मानसी जी नंई शहती हम बजा तक रीक यह लोगों मालूम करते हैं कि यह फिलाग जोटी चोटी शोटी बच्चे यहां पर खड़े हुए इनसे मालूम करते हैं कि कहा नाम है और उनको कैसा लग रहा है समाल में आकर कर, किया नाम थे अपका तो पर्षिप कहा से आये तो कैसा लग रहा है आपको यहां पर आपके साथ तो यह बच्ची अपनी दोस्तों यहां पर आई है चलिए और लोगों समालुम करते हैं तो उनको कैसा लग रहा है यहां पर आप चलिए अब चलते हैं हम लोग इस मौल के सेकेंड टोर पर देखते हैं वहां क्या है एक खास किस मौल के अंदर और अब हम लोग आ चुके हैं मौल के सेकेंड टोर पर और यहां देखे हैं काफी लोग एंजॉय कर रहे हैं यहां पर इस मौल में आइनॉक्स भी है और पहला दिन है क्या आफर्स हैं चलिए मौलू करते हैं यहां पर हमारे साथ इस वाल के और इस सिनेमा घर के मालिक श्री आश्री श्कुमार अगरवाद इसे मालूम करते हैं इतने सालोगा जो उम्रों टॉकिछ फिर से चालू हुआ है तो क्या और हैं लोगों के लिए खास जो यहां पर लोगों पाना चाहिए पता है कि यह जबते पहले आप उदादे कि यह मौल जो है 1976 में हमारे अच्छलते नहीं है जिकी यह 1996 में हमारे पिता जी श्री गाम चंडर्रवाल जी ने जो है सिन्मा अल बनवाया था जिसका नाम है उम्राव सिन्मा और यह उम्राव जो है हमारे दादा जी श्री उम्राव सिंग जी उनके नाम पर यह बनवाया गया था हमारा पहले सिन्मा खुला था वह उनने सगस उनने सो चीटर को खुला था तो उसी डेट को हमने जो है लगनों के थोपा दिया है अब यहां की जो सबसे बली एक विश्रिष्टा है यह पूरे मेक्रू इमाल मौल है और आला मौल से मौल भास्टा नगर मेक्रू इटिशन के वल 200 मिटर दूर पर है लगनों मौल पूरे लगने सा इसकी बात हिए उनकी जीश में आ गया है और हमारे बसे ये मॉल ट्रांस गुंपती बाकेला मॉल है तो हमारे जो कस्तमर्स है वो इंद्रा नगर, निराना नगर, मा नगर, जानकी पुरम, सीतापुर रोड, विकास नगर तो ये बताई है गुराल जी कि और लोगों के लिए क्या यहां पे खास है देखिए सबसे बड़ी बात है कि बर्गर किंग जो अभी तक लगनों में कहीं नहीं पुला है वो हमारे वहां आ रहा है दूसरा गेमिंग जोन, पूरे उत्तर फारत में इतना बड़ा गेमिंग जोन, फैमिली अंटेंटेन्मेंट सेंटर जहां पर बच्चों के गेम्स होंगे, बच्चों के लिए रेस्टोरेंट है, सॉस्टी पाइट के नाव से और यह जो हमारा जो फिट्स जोन है इसका ना देखिये, हमने डबल अबेस्मेंट पार्किंग दी है, और उसके बाद भी टू वीलर्स की, हमारे पास दो हजार टू वीलर्स की पार्किंग, हमने उपलप कराई है, तरशोकों की सुदा के लिए तुमने पहली बचा दिया कि मेट्रो रूट में होने से यहां पर लोगों जो हमारा सबसे बड़ा हो है, बिग बजार यहां पर आ रहा है, अगरवाल जी ने बड़ी पूतित बताया कि इस नए खुले हुए उम्राव मौल में क्या-क्या सोगाए हैं लोगों के लिए और कौन-कौन से ब्रांड यहां पर मौझूद है, इसके लिए आपको यहां प सब्सक्राइब करिएगा और जो तो समस्क्राइब दो करें, तो उसको अगले वीडियो तक से लिए फिर से बाबाई समाते हैं